Hello this is Disha Namdev welcome to Initiation Classes. यदि आप पहली बार online exam देने जा रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहेगा। आप वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहें। यहाँ पर हम बात करेंगे MPTET वर्ग-3 यानी कि मध्य प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा में किस तरह से आपका ऑनलाइन पेपर होगा। तो आप लोग एमपीपीईबी के ऑफिशियल वेबसाइट पर चले जाएं। इस तरह से वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैंने ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दे दिया है, आप वहां से जाकर भी Mock test की प्रैक्टिस कर सकते हैं या फिर वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहकर आप देख सकते हैं कि किस तरीके का आपका पेपर होगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पर इस तरह से ऑफिशियल वेबसाइट पर चले जाएंगे। इस पर जाने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं ऐसा एक पेज ओपन होगा। इस पेज में आपको लैंग्वेज चूज़ करना है, हिंदी या इंग्लिश जो भी आप चाहें उसे चूज़ कर लें। इसके बाद नेक्स्ट पेज ओपन होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं सारी जानकारी दी हुई है, जो भी यहाँ पर अपडेट हैं पीईबी के वो सब लिखे हुए हैं। साइड में आप यहाँ पर देखेंगे online exam mock test centre और लोकेशन सारी चीज़ें दी हुई हैं, उस पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से ओपन होगा। सबसे पहले यहाँ पर आपको पीईबी के लिए प्रोफाइल मेकिंग वीडियो मिल जाएगा। यहाँ से देखकर आप लोग अपना प्रोफाइल बना सकते हैं। उसके बाद ही आप लोग ऑनलाइन जो Mock test होगा उसे कर पाएंगे। प्रोफाइल बनाने के बाद इस तरीके से पेज ओपन होगा। सबसे पहले कुछ जनरल बातें हैं, आप लोग इन्हें जान लें। जैसे ही आप लोग एग्जामिनेशन सेंटर में एंटर करेंगे, एग्जामिनेशन हॉल में जाने से पहले आपका बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन हो जाएगा। उसके बाद आप लोगों को सीट दी जाएगी। ओके, सभी को पर्सनल कंप्यूटर मिलेगा जहां पर आपको पेपर देना होगा। तो कंप्यूटर पे आपको आपका फ़ोटो, नाम और आपका रजिस्ट्रेशन नंबर शो हो रहा होगा। वहाँ पर पासवर्ड जो होगा वो एंटर आपको करना होगा। आपके ADMIT CARD के पार्ट वन में जो टी ए सी नंबर है वही आपका यहाँ पर कोड रहेगा। ओके, तो आपको उसको एंटर करना है। उसके बाद आप लोग जैसे ही क्लिक करेंगे स्टार्ट पर तो आपको कुछ इंस्ट्रक्शन सामने आएंगे। इंस्ट्रक्शन इस तरह से दिखेंगे आपको। यदि आपको खाली दिखता है इसका मतलब यह है कि अभी तक आपने उस क्वेश्चन को विजिट नहीं किया है, जबकि रेड दिखता है इसका मतलब आपने विजिट तो कर लिया है लेकिन अभी आंसर आपने नहीं दिया है। यदि ग्रीन दिखता है इसका मतलब आप आंसर दे चुके हैं। ओके, और यदि इस तरह से ब्लू यदि आपको दिखता है इसका मतलब यह है कि आपने क्वेश्चन को रिव्यू के लिए छोड़ दिया है। और यदि इस तरीके का साइन आपको दिखता है तो इसका मतलब यह है आंसर आपने कर दिया है और रिव्यू के लिए इसको आपने छोड़ा हुआ है। ओके, तो इस तरह से इंस्ट्रक्शंस आपको वहाँ मिल जाएंगे। हिंदी या इंग्लिश जिस भी लैंग्वेज में आप चाहें उस लैंग्वेज में आप लोग इंस्ट्रक्शंस को रीड कर सकते हैं। online एग्जामिनेशन इतना टफ नहीं होता है। आप लोग जैसे ही लॉगिन करेंगे तो कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस आपके सामने आएंगे, आप उनको ध्यान से रीड कर लें। काफ़ी इजी प्रोसेस होती है। वहाँ जो इन्विजिलेटर होते हैं वो आपकी काफ़ी हेल्प कर देते हैं। तो आप लोगों को यदि कोई डाउट रहता है तो एग्जामिनेशन हॉल में आप लोग उनसे भी पूछ सकते हैं। ओके, इस तरह से आपको वॉच शो होती रहेगी। ढाई घंटे का आपका पेपर है तो ढाई घंटे से स्टार्ट होगा और ये जो टाइमिंग है धीरे-धीरे माइनस होती चली जाएगी। ओके, और इस साइड में स्क्रीन जो आपको दिख रही है जहाँ पर नंबर लिखे हुए हैं, तो ये जो स्क्रीन है आपको राइट में, लेफ्ट में या फिर बॉटम साइड भी शो हो सकती है।
MPTET में टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चन है और पाँच सेक्शन है तो एक से लेकर तीस तक की पाँच लाइन आपको मिल जाएँगी। एनालिसिस के दौरान अभी ये पता चला है कि ये जो नंबरिंग वाली टेबल है, ये स्क्रीन में नीचे तरफ़ शो हो रही है। ओके, डेढ़ सौ क्वेश्चन है, तीस तीस की पाँच लाइन यहाँ पर शो हो रही है, जिसके थ्रू आप लोग इजीली समझ सकते हैं किस सब्जेक्ट के कितने क्वेश्चन आपने टिक मार्क कर दिए हैं और कितने अभी रहे हैं। ओके, ऑप्शन टिक मार्क करने के बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है, जिससे आपका जो आंसर होगा वो सेव हो जाएगा। ओके, आप लोग सेव किए हुए आंसर को भी वापस से चेंज कर सकते हैं, बिल्कुल भी कंफ्यूज ना हो इस बात को लेकर। जैसे मान लीजिए चार ऑप्शन में से आपने किसी एक ऑप्शन को चूज कर दिया है और अब आप उसको चेंज करना चाहते हैं, तो जब आप क्या करेंगे, किसी और ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो पहले वाले ऑप्शन पे से आपका जो साइन होगा वो हट जाएगा, लेकिन ध्यान रखें आपको सेव एंड नेक्स्ट करना होगा। ओके, आप लोग चाहे तो प्रीवियस क्वेश्चन पे भी जा सकते हैं, आप लोग सीक्वेंस से सारे आंसर सॉल्व कर सकते हो, चाहे तो आगे पीछे भी सॉल्व कर सकते हैं। जिस सेक्शन को, जिस क्वेश्चन नंबर को आप ओपन करना चाहें उस क्वेश्चन नंबर को आप लोग सेपरेटली ओपन कर सकते हैं। MPTET में किसी प्रकार की कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है, तो आप लोग पूरे डेढ़ सौ जो क्वेश्चन है उन्हें attempt करें। ध्यान रखें, जैसे आप लोग पूरा क्वेश्चन पेपर कंप्लीट कर लेते हैं तो सबमिट तभी होगा जब ढाई घंटे पूरे हो जाएंगे। समय के पहले आप लोग सबमिट नहीं कर सकते हैं। ओके, जैसे ही टाइम कंप्लीट होगा आपके पास सबमिट का ऑप्शन आ जाएगा, ये भी ध्यान रखें। लास्ट में आपको रिमाइंडर भी दिखाया जाएगा। कंप्यूटर स्क्रीन पर ही आप लोगों को last thirty minute, last ten minute और फाइव मिनट का अलर्ट भी शो होगा। ओके, आई होप आपको सभी जानकारी समझ में आई होगी। यदि कोई डाउट रहा हो तो कमेंट करें, मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप लोग एक बार पीईबी के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर Mock test को जरूर attempt करें, जिससे कि आपको एग्जाम देते समय किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। यदि इन्फॉर्मेशन यूजफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसी अपडेट बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस कर दें। Thank you.